नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आशा सरमाल। आप देख रहे हैं खास मुलाकात और खास मुलाकात में हम चर्चा करेंगे डीडीसी चुनावों को लेकर ही, क्योंकि सरगर्मियां जिस तरह से बढ़ती जा रही हैं केंद्र शासित प्रदेश Jammu Kashmir के अंदर, वो देखते ही बन रहा है। हर एक पार्टी दूसरी पार्टी पर आरोप पर प्रत्यारोप लगा रही है और उस पर भी प्रतिक्रिया लेना बहुत जरूरी है कि आखिर कितना सच और कितना झूठ है। उसके साथ ही आज जो मेहमान हमारे साथ जुड़ने वाले हैं कार्यक्रम में, वो है केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री Anurag Thakur. बहुत बहुत स्वागत सर कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। सबसे पहला सवाल यही है कि जिस तरह से डीडीसी चुनाव हम देख रहे हैं कि चरम पर पहुंच चुके हैं और पहला चरण हो चुका है Jammu Kashmir केंद्र शासित प्रदेश के अंदर, तो जाहिर तौर पर आम जनता इस वक्त प्रतिक्रिया पर प्रतिक्रिया जो है वो जानना चाहती है, क्योंकि एक पार्टी दूसरी पार्टी पर आरोप पर प्रत्यारोप लगा रही है। आपकी कोई प्रतिक्रिया?
मैं इतना ही कहूँगा कि Jammu Kashmir की जनता का आभार, जिन्होंने जिला विकास परिषद के चुनावों में भाग लिया और नए डीडीसी के सदस्यों को चुनेंगे, अपने प्रदेश के विकास के लिए लोकतंत्र को मजबूत करेंगे। उन ताकतों को एक कड़ा जवाब मिला है जो लोग पहले चुनाव में भाग नहीं लेना चाहते थे, भाग लिया तो गुपकार गैंग बना कर लिया और फिर डर पैदा किया कि लोग हथियार उठाएंगे, बुलेट चलेगी, लेकिन जनता ने बता दिया वो मोदी जी के साथ हैं, लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए हैं। ज़्यादा मतदान किया, बुलेट को हराया और बैलेट में बटन दबाया। ये दिखाता है कि जनता का विश्वास विकास में है, नरेंद्र मोदी जी में।
एक और बात निकलकर सामने आई है जिसमें गुपकार डिक्लेरेशन है, यानी कि गुपकार गठबंधन। गठबंधन के अंदर PDP party, national conference party, people conference, Congress सब एकजुट हुए हैं, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस के वरिष्ठ नेता की तरफ से आपकी काफी ज्यादा प्रशंसा जो है वो की गई है। एक प्रशंसा के तौर पर उन्होंने शब्द इस्तेमाल किए हैं जिसमें उन्होंने कह दिया है कि Anurag Thakur एक युवा नेता हैं और बहुत अच्छा जाना माना एक चेहरा वो बने हैं और जाहिर तौर पर Jammu Kashmir के अंदर अगर पहुंचे हैं तो बदलाव किस तरह से Jammu Kashmir केंद्र शासित प्रदेश के अंदर होने चाहिए वो बेहतर जानते होंगे। उसको लेकर कोई प्रतिक्रिया आपकी?
मैं पहले तो उनका आभारी हूं। दूसरा मैं कहना चाहता हूं कि साथ लगते पहाड़ी राज्य हिमाचल से मैं आता हूं। हम सबसे पहले चाहते हैं कि Jammu Kashmir में शांति हो, यहाँ का नौ नौजवान पथराव की सोच के साथ ना जाए और उसमें एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है। हम चाहते हैं यहाँ के युवाओं को सत्तर हज़ार सरकारी नौकरियां मिले, उसकी हमने शुरुआत की है। हम चाहते हैं कि स्थानीय युवाओं को ही नौकरी मिले जो यहाँ पर है। इसके अलावा यहाँ पर और इन्वेस्टमेंट्स आएँ, लोग निवेश करें, रोजगार मिले। दूसरा हमारा जो हम केंद्र से बड़ी-बड़ी परियोजनाएं लाते हैं, एम्स अस्पताल Jammu और Kashmir के लिए, आईआईटी Jammu Kashmir के लिए, आईआईएम Jammu Kashmir के लिए, फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी के भी दो कैंपस Jammu और Kashmir के लिए, ये सब नरेंद्र मोदी जी ने दिया। पांच मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज दिए।
ये है युवाओं को डॉक्टर बनाना, इंजीनियर बनाना, बड़ी पदों पर पहुंचाना, उज्जवल भविष्य देना। We want a bright future for the youth of J and K और उसके लिए हम नींव रख रहे हैं, आधार रख रहे हैं। और मैं कहूँगा अगर सभी राजनीतिक दल मिलकर सहयोग करेंगे तो जो सत्तर वर्षों में Jammu Kashmir ने खोया है उसको वापस पाया जा सकता है। अटल जी के बाद नरेंद्र मोदी जी दूसरे ऐसे नेता हैं जिन्होंने Jammu Kashmir को दिल खोलकर विकास करने का काम किया। एक तरह से अपना राज्य मानकर, अपना घर मानकर इसका विकास किया। बाढ़ आई तो भी आए, चीन ने अतिक्रमण करने का प्रयास किया तब भी Ladakh में आए, उससे पहले भी कारगिल और बाकी क्षेत्रों में आए जब दिवाली मनानी थी, Kashmir में आए। इसलिए मैं कहना चाहता हूं Jammu Kashmir के मेरे भाई और बहनों, जिन लोगों ने दो तीन परिवारों ने सत्तर वर्षों तक केवल अपने परिवार को पालने पोसने का, बच्चों को अच्छी तालीम शिक्षा देने का देश और दुनिया में अवसर दिया, लेकिन आपके बच्चों के हाथ में बंदूक और पत्थर उठाने के लिए मजबूर किया। अपने आलीशान घर Jammu, श्रीनगर और दिल्ली और विदेशों में बनाए, लेकिन आपको दो तीन कमरों में बिन बिजली के रहने पर मजबूर किया। अपने घरों में उनके पानी आता है, लेकिन मेरी बाकी बहनों को कई किलोमीटर तक पानी लेने जाना पड़ता है। तो ये है जो पिछले सत्तर सालों में आपके साथ हुआ। मोदी जी आए हैं जिन्होंने हर गांव तक बिजली पहुंचाई, अब सड़क पहुंचाने का काम कर रहे हैं और जल जीवन मिशन में साढ़े तीन लाख करोड़ रुपया खर्च करके हर घर में नल, नल से स्वच्छ जल देने का काम नरेंद्र मोदी की सरकार करेगी।
महबूबा मुफ्ती आरोप लगा रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी लगातार इंक्वायरीज पर इंक्वायरी उठाई जा रही है, जिसमें रोशनी एक्ट को लेकर बातचीत करने की कोशिश की गई है कि रोशनी एक्ट को लेकर पीडीपी कार्यालय के अंदर सारे दस्तावेजों को खंगाला गया है, लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगा है। और जाहिर तौर पर उन्होंने आरोप लगा दिया है कि डीडीसी के चुनाव जो इस वक्त चल रहे हैं चरम पर दिख रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ही कार्रवाइयां जो है वो की जा रही हैं।
ईमानदारों से हमें बैर नहीं, बेईमानों की खैर नहीं। ये महबूबा जी सुनकर चलें, गुपकार गैंग सुनकर चलें, जिन्होंने प्रदेश की सरकारी जमीन, वन विभाग की जमीन को लूटा है, कब्जा किया है और तीन लाख बयालीस हजार कनाल जमीन राज्य की हड़प गए ये लोग। पच्चीस हजार करोड़ रुपया जमा कराना था, खजाने में नहीं कराया इन लोगों ने, मात्र छिहत्तर करोड़ रुपये जमा कराया। अगर ये लोग नहीं जमा कराते हैं तो सीबीआई भी कार्रवाई करेगी, कोर्ट भी कार्रवाई करेगी और जो उचित दंड देना होगा वो सब भी इनके लिए करके देंगे। वो जमाने चले गए महबूबा जी और गुपकार गैंग के लोगों, सुन लो कि जब यहां पर करप्शन एक्ट नहीं होता था, आप लूटते थे, पूछने वाला कोई नहीं था। अब जवाबदेही आपकी तय हो गई, हो गई है जवाब आपको देना ही पड़ेगा। जब आप नहीं दे पाओगे तो वही होगा जो किसी और ठगी करने वाले के साथ होता है, किसी और भ्रष्ट आदमी के साथ होता है।
धारा 370 और 35 के जाने के बाद कहा जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कि Jammu Kashmir केंद्र शासित प्रदेश के अंदर सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, लेकिन पीडीपी पार्टी की अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती आरोप लगा रही हैं कि अगर सब कुछ सही है तो फिर आर्मी को क्यों नहीं हटाया गया?
देखिए, जो बातें महबूबा जी और फारूक जी करते हैं, एक कहता है पाकिस्तान से बात करो, महबूबा जी की स्टेटमेंट है कल की। फारूक जी कहते हैं कि चीन की मदद लेके 370 35 ए को लाएंगे। ये उन देशों की बात करते हैं जो भारत के अंदर आतंक फैलाने का काम करते हैं, अतिक्रमण करने का काम करते हैं, भारत को कोविड जैसी बीमारी देते हैं। ये उनसे सहयोग मांगने की बात करते हैं। हमने आतंकवाद का भी मुंह तोड़ जवाब दिया, अतिक्रमण का भी दिया और कोविड पर भी अच्छे कदम मोदी सरकार ने उठाए। लेकिन मैं इन दोनों से पूछना चाहता हूं, आप क्यों बार बार पाकिस्तान से बात करने की बात करती हैं? क्या है आपका पाकिस्तान से रिश्ता? आखिरकार जमहूरियत अगर आना चाहती है वोट करने के लिए, आप उनको डराते हो। आप इलेक्शन नहीं होने देना चाहते कि नई पीढ़ी कहीं चुनकर ना आ जाए, नया नेतृत्व खड़ा ना हो जाए, तो आप दोनों के तीनों के परिवारों का क्या होगा? ये चंद परिवारों तक सत्ता को सीमित करने वाले लोग हैं, 70 वर्षों तक राज करके लूटने वाले लोग हैं। ये नहीं चाहते कि Kashmir में नई नेतृत्व खड़ा हो, नई लीडरशिप खड़ी हो। इसलिए ये पंचायत, बीडीसी और डीडीसी के चुनावों का विरोध कर रहे थे। इनकी चली नहीं तो बहिष्कार कर नहीं पाए। अब इकट्ठे होकर गैंग अप किया है, गैंग बनाया है, तो इनका हाल भी वही होगा जो महागठबंधन का देश में हुआ, यूपी में हुआ, बिहार में हुआ और बाकी राज्यों में हुआ। और कांग्रेस का तो मैं कह दूं, उत्तर प्रदेश में मात्र 2% वोट मिला, गुजरात में 3 सीटें इनकी जमानत जब्त हो गई, बिहार में इनके कारण आरजेडी भी हार गई, यूपी में तो इनका पहले ही बोरिया बिस्तरा बंद था, मणिपुर में भी पांचों की पांचों सीटें कांग्रेस हारी। इससे पता चलता है जहां जहां कांग्रेस ने हाथ मिलाए दूसरों की भी सफाई करती चली।
यानी कि Jammu Kashmir केंद्र शासित प्रदेश के अंदर भी जब देखा जा रहा था कि गुपकार डिक्लेरेशन में एकजुट होने की बात कही जा रही थी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला बयान देते हैं कि कांग्रेस पार्टी एक साथ लड़ने वाली है, लेकिन थोड़ी ही देर के बाद कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। यानी कि समझ ही नहीं आ रहा कांग्रेस पार्टी को कि आखिर क्या किया जाए, कुछ ऐसा।
देखिए, गुपचुप गठबंधन इनका 2001 से पहले का है। प्रदेश के संसाधनों को लूट कर खा गए, जमीनों से लेके बाकी रिसोर्सेज तक को।
और ये सांठगांठ छिपी नहीं है, ये पर्दे के पीछे है। और आप अलग अलग सीटों पर भी देखोगे तो किसी ने एक का कैंडिडेट हटाया, किसी ने दूसरे का हटाया और एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। लेकिन जब जनता मन बना लेती है, आप जितने मर्जी ठग बंधन कर लो, ये ठग बंधन वाले, ठगी ठोरी करने वाले, इनकी जनता नहीं सुनेगी, क्योंकि जनता दुखी हो चुकी थी। जनता अब नया Jammu Kashmir चाहती है, विकास चाहती है, आगे बढ़ना चाहती है, बच्चों का उज्जवल भविष्य देखना चाहती है, पथरा, बंदूक, भ्रष्टाचार, इससे मुक्ति चाहती है। वो चाहती है कि नरेंद्र मोदी जैसे देश को आगे लेकर जा रहे हैं, वैसे ही Jammu Kashmir का हिस्सा भी साथ में आगे बढ़े।
महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि अगर।